कक्षा छह के बच्चे, मेरे गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। गणित की कक्षा में आज हम ले रहे हैं पाठ अपनी संख्याओं की जानकारी। इस पाठ के अंतर्गत हम कर रहे हैं प्रश्नावली एक दशमलव तीन। इस प्रश्नावली को करने से पहले आप मेरे पूर्व के वीडियो जिसमें हमने सन्निकटन पर बात की थी, उन वीडियो को देख लेंगे तो आपके लिए यह प्रश्नावली काफ़ी आसान होगी। इसमें पहला प्रश्न है कि व्यापक नियम का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित में से प्रत्येक का आकलन कीजिए। इसका ए है 730 धन नौ सौ अठानबे, बी है सात सौ छियानबे ऋण तीन सौ चौदह, सी है बारह हज़ार नौ सौ चार धन दो हज़ार आठ सौ अट्ठासी और डी है अट्ठाईस हज़ार दो सौ बयानबे ऋण इक्कीस हज़ार चार सौ छियानबे। तो इन चार प्रश्नों में आपको ये चार प्रश्न हल भी करने हैं और इसके मिलते हुए आपको दस और उदाहरण बनाने हैं। तो दस उदाहरण का काम आप स्वयं कर लेंगे क्योंकि इसके मिलते ही आपको प्रश्न बनाने हैं। अब हम इन प्रश्नों को हल करते हैं, ए, बी, सी और डी की हम बात करते हैं। प्रश्न संख्या ए हम लें, जो है 730 धन नौ सौ अठानबे। इसका आकलन करना है। आकलन करने से पहले हम देखें तो दोनों संख्याएँ सैकड़े तक है, तो इसका आकलन भी हम सैकड़े तक ही करेंगे। पहली संख्या 730 का सैकड़े तक हमको आकलन करना है। तो 730 का 100 में यदि हमको आकलन करना है तो आकलन होगा 700 व 800। अब 730 को या तो 700 लिखा जाएगा या 800 लिखा जाएगा। तो 730 में एक से उनचास तक की संख्याओं को तो 700 ही लिखा जाएगा और इक्यावन से निन्यानबे तक की संख्याओं को 800 लिखा जाएगा। 50 से निन्यानबे तक की संख्याओं को 800 लिखा जाएगा। तो ये इसके इकाई दहाई की संख्या क्या है 30, जो एक से उनचास के मध्य है, तो इसको 700 ही हम लिखेंगे। इसी प्रकार नौ सौ अठानबे, इसमें इकाई दहाई का अंक अठानबे है, तो यहाँ भी वही नियम आएगा कि एक से उनचास तक की संख्याओं को हम पूर्ण संख्या यानी 900 लिखेंगे और इक्यावन से निन्यानबे तक की संख्याओं को 1000 में इसका आकलन होगा। तो नौ सौ अठानबे का आकलन हो जाएगा एक हजार, क्योंकि नौ सौ अठानबे का आकलन हम 900 या 1000 के मध्य करेंगे। अब इस दोनों को जोड़ना है हमको। जोड़ने में हम जो हमने आकलन किया है यानी 700 धन 1000 करेंगे तो 1700 हमें प्राप्त होगा। दूसरी संख्या जिसमें घटाने की संख्या है सात सौ छियानबे में तीन सौ चौदह घटाया गया है, तो सात सौ छियानबे का हम आकलन करें। सात सौ छियानबे का भी आकलन सैकड़े तक ही होगा क्योंकि दोनों संख्या सैकड़े तक है। तो सात सौ छियानबे का आकलन 700 व 800 के मध्य होगा। अब 700 तक किसका कौन सी संख्या आएंगी और 800 तक कौन सी संख्या आएंगी, इन पर हम बात करेंगे। 700 से 800 संख्याएं आएंगी तो जैसे यहाँ छियानबे दिया है तो, तो एक से लेकर उनचास तक की संख्या 700 में आएंगी और 50 से लेकर निन्यानबे तक की संख्याएं 800 में आएंगी। तो दोस्तों सात सौ छियानबे में छियानबे है तो उसका आकलन 800 में होगा। इसका आकलन हम 800 करेंगे, इसका सन्निकटन 800 में होगा और 314 इसका सैकड़े तक आकलन करेंगे तो वह 300 या 400 होगा। अब 300 होगा या 400 होगा उसके लिए हम इसके इकाई दहाई के अंक देखेंगे जो 14 है। तो 14 एक से उनचास तक की संख्याओं का आकलन 300 से 400 में 300 में से ही होगा, तो इसका आकलन भी 300 में ही होगा। और दोनों को घटा दें तो 800 में से 300 घटेगा तो 500 हमें प्राप्त होगा।
अब हम करते हैं इसका सी वाला प्रश्न। 12904 में यदि 2888 हमको जोड़ना है 12908 का हज़ार तक आकलन, क्योंकि यह संख्या हज़ार तक है तो 12904 का हज़ार में आकलन करेंगे तो इसका आकलन होगा या 12000 में या 13000 में। अब एक से लेके चार सौ निन्यानबे तक का आकलन तो बारह हज़ार में होता है, पाँच सौ से नौ सौ निन्यानबे तक का आकलन तेरह हज़ार में होगा। तो यह संख्या 904 है, जो 500 से बड़ी संख्या है तो इसका आकलन होगा तेरह हज़ार में। इसी प्रकार दो हज़ार आठ सौ अट्ठासी, आठ सौ अट्ठासी पाँच सौ से बड़ी संख्या है तो इसका हज़ार तक में आकलन तीन हज़ार में होगा। दोनों को हम जोड़ना है तो यहाँ तेरह हज़ार में तीन हज़ार जोड़ेंगे, जो सोलह हज़ार प्राप्त होगा। इस, इसका डी वाला भाग अट्ठाईस हज़ार दो सौ बयानबे में इक्कीस हज़ार चार सौ छियानबे घटाना है तो यह प्रश्न मैंने आपके लिए छोड़ दिया है। इस प्रश्न को आप अपने घर में स्वयं करेंगे। अब हम लेते हैं इसी प्रश्नावली का दूसरा प्रश्न। ये कह रहा है कि मोटे तौर पर रफ आकलन, मोटे तौर पर जो आकलन किया जाए, जिसे हम रफ आकलन कहते हैं, सौ तक सन्निकटन करो और एक निकटतम आकलन दस तक सन्निकटन करो। तो बच्चों, आपके लिए समझना ज़रूरी है कि हम जितनी बड़ी संख्या में आकलन करेंगे तो उतना आकलन इसके ठीक ठीक उत्तर से उतना दूर होता ही होता ही आता है। जैसे सौ तक आकलन करेंगे तो सही उत्तर से और अधिक दूर होगा, हज़ार तक आकलन करेंगे तो हम सही उत्तर से और अधिक दूर चले जाएँगे। और सबसे नज़दीक का आकलन होगा जो निकटतम आकलन, जैसे दस तक का सन्निकटन करें तो वो सबसे नज़दीक का, इसके ठीक ठीक उत्तर के सबसे नज़दीक का आकलन होता है। इसका ए बी सी डी चार भाग हैं और कह रहा है कि ऐसे ही चार उदाहरण और बनाइए। इसके चार उदाहरण आप स्वयं बना लेंगे। हम इसके ए बी सी डी का दोनों का आकलन करेंगे, एक बार सौ तक जो कि एक रफ आकलन होगा और एक बार दस तक जो निकटतम आकलन होगा। तो इसका हम लेते हैं पहले इसका ए भाग। ए भाग यदि हम देखें तो ए भाग कह रहा है चार सौ निन्यानबे धन तीन सौ चौतीस धन चार हज़ार तीन सौ सत्रह। इसका मोटे तौर पर यानी सौ तक निकटन किया। चार सौ उनचालीस, या चार सौ होगा या पाँच सौ होगा, संख्या उनचालीस है, जो उनचास से छोटी संख्या है तो इसका आकलन चार सौ या पाँच सौ में से चार सौ होगा। हमने चार सौ लिखा। तीन सौ चौतीस, इसमें चौतीस क्यों यदि हम देखें तो यह भी एक से उनचास के मध्य की संख्या है तो इसका आकलन भी तीन सौ में ही होगा। हमने तीन सौ लिखा है। चार हज़ार तीन सौ सत्रह, इसमें तीन सौ सत्रह को देखेंगे हम सैकड़े तक आकलन कर रहे हैं। तीन सौ सत्रह के इकाई दहाई का अंक सत्रह सत्रह आकलन एक से उनचास तक के मध्य है तो इसका आकलन चार हज़ार तीन सौ में ही होगा। और तीनों को जोड़ा तो हमें पाँच हज़ार प्राप्त हुआ। अब हम करते हैं इसका दस तक सन्निकटन, चार सौ उनचालीस यानी चार सौ पैंतीस से बड़ी संख्या है तो इसका आकलन होगा चार सौ चालीस। अब हमने देखा तीन सौ चौंतीस, यह संख्या पैंतीस से छोटी है तो इसका आकलन होगा तीन सौ तीस। और चार हज़ार तीन सौ सत्रह, इसमें इकाई दहाई का अंक सत्रह है, सत्रह पंद्रह से बड़ी संख्या है तो इसका आकलन होगा बीस में, तो यह होगा चार हज़ार तीन सौ बीस। तीनों को जोड़ेंगे तो पाँच हज़ार नब्बे हमें प्राप्त होगा। इसी प्रकार हमने अगला प्रश्न लिया जो घटाने की संक्रिया पर आधारित प्रश्न है। ये प्रश्न है एक लाख आठ हजार सात सौ चौंतीस ऋण सैतालीस हज़ार पाँच सौ निन्यानबे। इसका मोटे तौर पर हमने सौ तक आकलन किया मान लीजिए तो तो एक लाख आठ हज़ार सात सौ चौंतीस है तो इसका आकलन भी सात सौ से आठ सौ के मध्य होगा। ये संख्या चौंतीस है तो इसका आकलन सात सौ में ही हो जाएगा, क्योंकि चौंतीस उनचास से छोटी संख्या है। सैतालीस हज़ार पाँच सौ निन्यानबे, ये निन्यानबे है, निन्यानबे का आकलन निन्यानबे पचास से बड़ी संख्या है तो उसका आकलन जैसे पाँच सौ निन्यानबे का आकलन पाँच सौ छह सौ में होगा, निन्यानबे पचास से बड़ी संख्या तो उसका आकलन छह सौ में होगा तो सैतालीस हज़ार छह सौ आएगा। दोनों को घटाएँगे तो इकसठ हज़ार एक सौ आएगा। ये इसका मोटे तौर पर है क्योंकि सौ तक सन्निकटन है। अब हमने इसका निकटतम आकलन किया दस तक, यानी एक लाख आठ हज़ार सात सौ चौंतीस है, सात सौ चौंतीस सात सौ पैंतीस से छोटी संख्या है, छोटी संख्या है तो सात सौ तीस में इसका आकलन होगा, एक लाख आठ हज़ार सात सौ तीस। इसी प्रकार सैंतालीस हज़ार पाँच सौ निन्यानबे, पाँच सौ निन्यानबे ये पचानबे से बड़ी संख्या है तो उसका आकलन पचानबे से बड़ी संख्या का सौ में आकलन होता है तो पाँच सौ का हो जाएगा छह सौ, तो सैंतालीस हज़ार छह सौ। दोनों को घटाएँगे तो इकसठ हज़ार एक सौ तीस हमें प्राप्त होगा। तो प्रश्न संख्या दो का सी व डी, ये प्रश्न दोनों प्रश्न आपके लिए छोड़ दिए गए हैं, इस प्रश्न को आपको स्वयं करना है। तो आज के लिए बस इतना ही। मेरा यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत।